नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज संडे का दिन है, तो खाली समय में जब मैं यूट्यूब ओपन कर रहा था तो बहुत सारे स्टूडेंट्स और यूट्यूबर्स जो UGC NET की परीक्षा के परिणाम के बारे में अलग-अलग वीडियोस और अलग-अलग कमेंट्स कर रहे थे, तो उन सब कमेंट्स को पढ़ने और यूट्यूब में कुछ रिजल्ट्स के रिगार्डिंग जो वीडियोस थी उनको देखने के बाद मेरे मन में भी रिजल्ट के रिगार्डिंग वीडियो बनाने का एक शौक जैसा जाग गया कि मैं भी रिज़ल्ट के रिगार्डिंग वीडियो आपके बीच में लेके आऊँ। और मैं इंतज़ार करने लग गया कि जो मैंने एनटीए को मेल किया था कि कब हमारा रिज़ल्ट आने वाला है, उसका वेट करने लग गया, लेकिन मुझे उसका रिप्लाई मिला ही नहीं। तो अचानक ही रैंडमली मन में ये एक ख्याल आया कि क्यों ना कुछ पोइट्री कर डालूँ। हालांकि मैं लिखता बहुत कम हूँ, कभी कभार बीच में एक आध बार साल के, तो आज यूं ही अचानक ख्याल आ गया। और रिज़ल्ट को लेकर जो भी हमारी टेंशन्स हैं वो सब बेकार हैं, और ऐसा सोचते सोचते कब मैंने 15-20 लाइंस लिख डाली पता ही नहीं चला। इससे पहले दोस्तों कि मैं आपको वो पंक्तियाँ सुनाऊं, मैं रिज़ल्ट के रिगार्डिंग ही बात करने जा रहा हूँ कि हम विद्यार्थी हैं और हमें हमेशा ही रिज़ल्ट की एक्साइटमेंट रहती है और हमें वो होनी भी चाहिए। मगर दूसरी बात ये भी है कि हमारा रिज़ल्ट हमसे बेहतर कोई नहीं जानता। हमने जो गलतियां की हैं वो भी हम जानते हैं, और कौन से प्रश्न ऐसे हैं जो हमें आते थे वो हमने गलत किए हैं, ये बातें भी हम जानते हैं। और हमने आंसर की भी चेक कर ली है और वहाँ से हमारी और जो स्थिति थी वो क्लियर हो गई है कि हम कितना पानी में हैं। ठीक है, तो इसलिए अपना रिज़ल्ट हम सबको पता है। जहाँ हमसे कमी रही है हमें उस कमी को उसी वक्त सुधारना चाहिए, न कि परीक्षा परिणाम के बाद। तो इसी चीज़ के लिए अगर एक परीक्षा पास करनी है तो हमें दूसरी भी तो परीक्षा पास करनी है। मान लीजिए हम UGC NET की परीक्षा पास कर लेते हैं, इसके बाद हम अपना कॉलेज कैडर का जो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं वहाँ के लिए भी तो हमें तैयारियाँ करनी पड़ेंगी। अगर हम ये सोच के अभी निश्चिंत हो जाएं कि हमारा परीक्षा परिणाम आएगा उसके बाद हम तैयारियाँ करेंगे, और इस बीच अगर कॉलेज कैडर आ जाता है तो तब हम तैयारियाँ जो है एकदम से अच्छे तरीके से नहीं कर पाएंगे। तो इसी के चलते, इसी के रिगार्डिंग मैं एक छोटी सी एक पोइट्री के ज़रिए आपको बताना चाह रहा हूँ कि एक्साइटमेंट ज़रूरी है, लेकिन लगातार रिज़ल्ट के बारे में इतना भी सोचते रहें कि रिज़ल्ट कैसा होगा कैसा होगा, वो वैसा ही होगा जैसा हमने किया हुआ है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है जहाँ पर हमें पता नहीं चल रहा था कि इसका मैंने क्या प्रश्न का क्या टिक करके आया हूँ। तो इसी के रिगार्डिंग छोटा सा प्रयास है दोस्तों, I hope आप लोगों को पसंद आएगा। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ। देखिए, लक्ष्य आंखों के सामने रख के डटे रहना, अंजाम जो भी हो हमेशा आगे बढ़ते रहना। कठिन भले ही है मंजिल को पाना, आसान नहीं है तमाम बाधाओं के बाद भी चलते रहना।
परिणाम की चिंता में समय मत गंवाना, परिणाम की चिंता में समय मत गंवाना, रही कहाँ कमी ये बात जान जाना। मिल जाएगी खुद ही मंजिल गर तूने इस मर्म को जाना, मिल जाएगी खुद ही मंजिल गर तूने इस मर्म को जाना। मंजिल को ही अपनी महबूबा बनाना, मंजिल को ही अपनी महबूबा बनाना, महबूब मिलन का जरिया पार्क या मॉल नहीं किताब को ही बनाना। महबूब मिलन का जरिया पार्क या मॉल नहीं कहता किताब को ही बनाना। बाधाएं लाख आती हैं तो भी मत कतराना, बाधाएं लाख आती हैं तो भी मत कतराना, फौलादी हो तुम आने वाली नस्लों को ये बतलाना, फौलादी हो तुम आने वाली नस्लों को ये बतलाना। शिद्दत से की हो गर मेहनत, शिद्दत से की हो गर मेहनत, तो परिणाम वही होगा जो तुमने है ठाना। मगर फिर भी हार से पहले हार और जीत से पहले जीत का जश्न कभी मत मनाना। इरादा खुद का पक्का और वादा महबूबा से हो सच्चा, तो मुश्किल नहीं फिर उसे अपना बनाना। हाँ, अगर मुश्किल है तो सिर्फ एक चीज़, शीर्ष पर पहुंचकर शीर्ष पर बने रहना, शीर्ष पर पहुंचकर शीर्ष पर बने रहना। सो स्ट्रगल कंटिन्यूस। तो दोस्तों ये छोटा सा प्रयास था कि मुश्किल क्या है। मुश्किल है आप शीर्ष तक तो पहुंच जाते हैं, लेकिन शीर्ष पर पहुंचकर हम शिथिल हो जाते हैं। मान लीजिए UGC NET की परीक्षा हम पास कर लेते हैं, उसके बाद हम क्या है छोड़ देंगे कि अब मेरा नेट हो गया है, लेकिन असली परीक्षा हमारी उसके बाद होने जा रही है, जो हम अपने करियर को बनाने जा रहे हैं, है ना। जो आप किसी भी कॉलेज की परीक्षा में जाएंगे, है ना, चाहे आप दिल्ली जाओ, चाहे आप यूपी जाओ, चाहे हिमाचल आओ, है ना, तो वहाँ पर जाके हम हमारी जो असली परीक्षा है वहाँ से शुरू होती है। इसलिए नेट पास कर लिया बेहतर है, लेकिन नेट के पास असली परीक्षा को भी पास करना है। इसीलिए जो ये स्ट्रगल है, मैंने लास्ट में लिखा भी लिखा भी है कि ये क्या है, कंटिन्यूस प्रोसेस है, ठीक है। तो इसलिए शीर्ष पर बने रहना ज़्यादा मुश्किल होता है। तो ये छोटा सा प्रयास था दोस्तों, इस कविता के ज़रिए में मैं ये बताना चाह रहा था कि परीक्षा परिणाम जो भी होगा, हमें अपना कर्म पथ पर बढ़ते रहना है, चलते रहना है। आपको इस कविता का शीर्षक बताना है कि इस कविता के लिए कौन सा उचित शीर्षक हो सकता है या इसमें कुछ संशोधन करने की आवश्यकता है दोस्तों, तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, उसका स्वागत है आपका। और इसके साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप UGC NET Hindi की तैयारियां कर रहे हैं 2021 के लिए, तो आप Hindi Sahitya warta चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। हम जल्द ही 2021 की जो तैयारियां हैं शुरू करने जा रहे हैं। अगर आपको ये छोटा सा प्रयास, ये पोइम अच्छी लगी हो तो एक बार फिर से अपने दोस्तों के बीच में इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।